धन्तेरस की आप सभी दर्सकों को धेर सारी सुपकामनाएं और आप देख रहे हैं ग्रैंड धर्मा सनमार धन्तेरस के दिन कुछ विसेश वस्तू लाई जही जाती है और उसकी पूजा विसेश तोर पर की जाती है लेकिन धन्या से जुड़े हुए बहुत सारे ऐसे प्रियोग हैं जो आपके जीवन की मुश्किलों से आपको बाहर निकाल सकता है तो धन्तेरस के दिन आप कुछ खरी दे या ना खरी दे पर धन्या जरूर खरी दे धन्या मा लक्षमी से सम्मंद भी रखता है और धन्या ये बताएगा कि पूरा साल आपका कैसा होगा आने वाला साल कितनी खुसियां कितना धन कितने दौलत सोहरत और इजजद लेकर आएगा तो धन्या से जुड़े वे बहुत सारे प्रियोग बताएंगे अंतक बने रहें बहुत पूजापाट के बाद भी अगर भाग साथ ना दे तो एक छोटा सा प्रियोग करें धन्या जो कि धन को बढ़ाने वाला है और मालक्षमी की सबसे पसंदीर आवस्तु है धन्या ना सिर्फ आपके खाने का स्वाद बढ़ाती है बलकि इसका उपाय करके आपके जीवन की धन की मुश्किलों को भी आप दूर कर सकते हैं वैसे तो धन्या का टोटका हमेशा ही आपको फल देता है 100% क्योंकि तंतर सास्त के अनुसार धन्या का उपाय करने से घर में सुक्सानती भी आती है और धन की स्थितिम मजबूत भी होती है हलनकि धन्या का ये तोटका आम प्रचलन में है तो आज हम आपको बताएंगे कि धन्या से कैसे आप धन की मुश्किलों को दूर करें तंत्र सास कहता है कि किसी भी बुद्वार या सुक्रवार के दिन अब जूकि बुद्वार इसलिए क्योंकि हरा पत्या होती है धनिया की और हरा चीछ बुद्वार से संबंद रखता है और सुक्रवार यानि सुखी भी धनिया का प्रियोगा आप सुक्रवार को करें तो धनि दीपक में थोड़ा सा सूखा धनिया रखे एक सिक्का रखे और उसमें पानी डाल दे अब इसको आप अपने घर के उत्तर दिसा में या पूजा स्थान में आप रख दे दो दिन के बाद जब लगे कि धनिया से हलकालका अंकूर निकला रहा है अगर पानी कम हो जा मिट्टी सूख लेता है पानी कभी-कभी तो उसमें पानी डाल दीजिएगा दो दिन के बाद उस सिक्के को आप पोश्च कर अच्छे से उठा कर आप मांक के सामने लक्ष्मी के सामने मां लक्ष्मी के सामने रख दे या फिर धन के अस्थान पर रख दे और जो धनिया है उसको अप लेकिन अगर कार्तिक कम Hai नहीं में पूरे महने में किसी भी दिन कर लें या फिर सुक्रबार के दिन भी कर सकते हैं एक सफेद काज ले लें अब आप एक काला रंग का पेनल ले ले या फिर काजल से जो बैक्ति आपका पैसा लिया है उस बैक्ति का नाम लिखे और उसके उपर थोड़ा सा सुखा धनिया रख दे अब इसकी पुरिया बना ले और इस पुरिया को आप बहतेवे जल में प्रभाइद कर दे या फिर कही पीपल के नीचे रख दे आप चाहें तो इसको छट पर ले आकर जला भी सकते हैं लेकिन इस प्रियोग को करतिस में कोई टोके नहीं इसका ध्यान रखिएगा फसाओ रुकाओ धन आजाएगा और धन आने के माद भी खुलेंगे लेकिन धन तेरस के दिन जब आप धनिया लेकर आएंगे तब आप सब तमाम बस्तू लेकर आएंगे पुजा पाठ के लिए सब कुछ रखिएगा पुजा स्थान पर ही और इसको आपको रात में जागरित करना है यानि जब दिया बाती करेंगे जब साम के समय आप सब कुछ रखेंगे जब आप कुबेर जी और फिर आप इस थोड़े से धनिया को आप जल में भीगोकर रख दें बाकी का सुखा ही रखिएगा और सुखा धनिया जब दीपावली का दिन आएगा तो उस दिन मालक्षमी को आपको अर्पित करना है और जो धन की पोटली बनाएंगे उसमें भी धनिया डागिएगा और मालक्षमी को अर्पित किया धनिया थोड़ा सा उठाकर अप किसी कागच की पुड़िया में बना कर आप अपने धन के अस्थान पर रख लीजेगा और साथ ही थोड़ा धनिया आप अपने घर के गमले में मिट्टी में आंगन में क्यारियों में बो दीजेगा और ये पेड़ बताएगा कि आने वाला साल आपके जीवन में कितनी खुसियां लेकर आ रहा है क्योंकि जितने अच्छे तरेके से मोटा ताजा सा बड़ा बड़ा पत्ते वाला ग्रिन पेड़ उगेगा उतना ही ज्यादा धन आएगा लेकिन अगर पेड़ उगे ही ना तब घबरा यह मत हो सकता है बीच खराब हो इसमें आपका कसूर नहीं फिर से आप अच्छी धनिया लाकर बीच बो दें और जो धनिया का पेड़ होगेगा उसको आराम सिखाए यह नहीं की फेक देना है नहीं सो का यह उपरसाद है और यह परसाद खाने से तीन जेगा पर धनिया खोरा सा मिट्टी के बरतन में रख दें धनिया सिक्का और उसमें पानी डाल कर और इसको आप गमले में बो दीजेगा अगले दें अखिर धनिया ही हम क्यों खरी दें क्या इसके पीछे कोई खास कारण है या फिर धनिया खरीदने से सच में मालक्षमी प्रसंद होती है तो खर में धन्दाने भरा रहे और ये धनिये के बीच धन तेरस पर लाके आप करेंगे क्या मा लक्षमी की जो आप पूजा करेंगे दीपा वाली में यह यह मिट्टी में तो सा धनिया आप अपने तीजोरी में रख लें इसके बाद इससे जो पेड उगेंगे ये बताएगा आपके पूरे साल का हाल कि आपका पूरा साल कैसा बीतेगा जी हां दोस्तों ये सच है अगर धनिया का पेड बहुत खुबसूरत निकला एकदम हरा भरा घना घना तब इसका मतलब होता है कि पूरे साल आपके पास चक कर धनाएगा दिन दूनी राज चोगोनी तरक्की करेंगे लेकिन वही अलग-अलग थोरा-थोरा गाश निकला तो इसका मतलब है ठीक रहेगा लेकिन एक दम पीला पन लिये वे अच्छा गाश नहीं निकला तो इसका मतलब होता है कि अभी थोरा और संगर सबाकी है और ये धनिया बताता है कि आपका साल कैसा बीतेगा लेकिन एक बात हमेशा याद रखे हम पहले भी कह चुके हैं थोरे से धनिया का बीज ले आईएगा ये समूचा धनिया से अच्छा पेल नहीं उकता है इसलिए थोरी अपनी बुद्धिमानी से काम ले और मिट्टी भी ढंग से त्यार करके रखेगा और फिर ये जो धनिया क ये धनिया के बीज आपका जीवन का हाल नहीं बताएगा वो भी खुसियां लाएगा तो अपने कुद पर भ्रुसा रखे और मां तो है आई ही है आपका बात हमेशा है आद रखिए गा आप दिपावली के दिं लेकिन इसको अगले दिन अपने घर के मिट्टी में गमले में आंगन में जहां भी आपका जगा है कच्छी मिट्टी है वहां प्रबोधे और यही पेड़ बताएगा कि आपके जीवन में कितनी खुशियां आएगी पूरे एक साल तक वैसे तो यह धनिया यह जैसे कि घर में कभी-कभी क्या होता है भारी पन लगता है निगेटिव इनर्जी बढ़ गई है जगड़े लाड़ाई होते हैं घर में अच्छा नहीं लगता धन की मुस्किले आ रही है तब एक मिट्टी के बरतन में थोड़ा सा धनिया सुखा धनिया साब टुटा वह नहीं आप थोड़ा सा अपने घर के प हैा तर्दिए लादे कर दो लादे के लुटा ले कार्ड़िवार तर्मारी लोड lige झाई है